दोस्तों, आज की इस video में हम लोग जानेंगे कि instagram account को permanently delete कैसे किया जाता है। अगर आपको भी अपने instagram account को हमेशा के लिए डिलीट करना है तो ये video आपके लिए है। तो सबसे पहले दोस्तों, आपको अपने इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। यहाँ पर देखिए इंस्टाग्राम का एप्लीकेशन दिखाई दे रहा है, हम इसको ओपन करते हैं। जैसे आप ओपन करेंगे दोस्तों तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब आपको करना क्या है दोस्तों, आपको सबसे नीचे आना है। नीचे आइएगा तो यहाँ पर देखिए आपके instagram account के प्रोफाइल पिक्चर का यहाँ पर लोगो दिखाई दे रहा है। आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पर instagram account का जो प्रोफाइल पेज होता है वो ओपन हो जाता है। अब आपको ऊपर आना है और थ्री लाइन यहाँ पर दिखाई दे रहा है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलता है, बहुत सारे सेटिंग्स देखने को मिलता है। अब आपको ऊपर में एक ऑप्शन देखने को मिलता है अकाउंट सेंटर का, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं। अब आपको दोस्तों करना क्या है, नीचे आना है। नीचे आइएगा तो यहाँ पर देखिए आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है पर्सनल डिटेल का। आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन होता है और यहाँ पर आपका mobile number, email ID, date of birth, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिलती है। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल का, तो आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। ठीक है, जैसे मैं बता रहा हूँ दोस्तों बिल्कुल आपको वैसे ही करना है और उसी स्टेप को फॉलो करते हुए आगे बढ़ना है, तब जाकर आपका instagram account permanently delete होगा। तो यहाँ पर देखिए आपके सामने लिख कर आ रहा है डीएक्टिवेशन और डिलीशन, तो आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपका instagram account का प्रोफाइल फ़ोटो और उसका नाम दिखाई दे रहा है। जो यूजर नेम होता है ना, वो चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को मिलता है, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलता है। यहाँ पर बोल रहा है डीएक्टिवेट अकाउंट और नीचे बोल रहा है डिलीट अकाउंट। तो आपको अपने instagram account को डिलीट करना है तो आप नीचे वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिएगा। ठीक है, उसके बाद से देखिए नीचे में कंटिन्यू का एक बटन है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन होगा और यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं। यहाँ पर बोलता है कि आप instagram account को डिलीट करना चाहते हैं तो बिल्कुल कीजिए, लेकिन आप एक रीज़न बताइए कि आप instagram account को क्यों डिलीट करना चाहते हैं। रीज़न में आपके सामने ऑप्शन भी दे देता है। अगर आपको इनमें से कोई ऑप्शन लगता है कि मैं इनमें से किसी एक रीज़न की वजह से मैं अपने instagram account को डिलीट करना चाहता हूं तो उस पर आप क्लिक कर दीजिए, इस तरीके से सेलेक्ट कर लीजिए। ज़रूरी नहीं है कि आप ये वाला सेलेक्ट करें, ये वाला सेलेक्ट करें, कोई भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैं ऊपर वाला ही सेलेक्ट कर लेता हूँ या फिर सेकंड वाला ही सेलेक्ट कर लेता हूँ। ठीक है, इस पर लिखा हुआ है क्रिएटेड ए सेकेंड अकाउंट, मतलब कि आपका दूसरा instagram account है, इसलिए मैं अपना ये वाला instagram account बंद करना चाहता हूँ, डिलीट करना चाहता हूँ।
तो इसमें से आप कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। उसके बाद से नीचे आइए, नीचे आइएगा तो यहाँ पर कंटिन्यू का ऑप्शन मिलता है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पर एक पेज ओपन होता है और यहाँ पर कंटिन्यू बोलता है। यहाँ पर बोलता है कि you are starting the deletion process for Faceitech, मतलब कि ये जो अकाउंट है ना फैसीटेक के नाम से, ये डिलीट होने की प्रोसेस स्टार्ट हो चुकी है। आपको बस इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपके सामने आपका instagram account का पासवर्ड मांगता है कि आपके instagram account का पासवर्ड क्या है। तो दोस्तों जैसे आप यहाँ पर अपने instagram account का पासवर्ड डालकर यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे ना, तो आपका जो इंस्टाग्राम का अकाउंट है वो permanently यहाँ पर डिलीट हो जाएगा। तो ये सिंपल सा तरीका होता है, सिंपल सा प्रोसेस होता है instagram account को डिलीट करने का, जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर बताया। इस प्रोसेस को अगर आप फॉलो करके अपने instagram account को डिलीट करना चाहते हैं तो बड़े आसानी से कर पाएंगे। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को दबा लीजिएगा और ऑल पर प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए। बाय।